नमस्कार स्टूडेंट, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल subhansh classes में। हम आपके लिए लेकर आए मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जीव विज्ञान, जो आपकी बोर्ड परीक्षा 2022 कक्षा बारहवीं जीव विज्ञान में पूछा जाएगा। jantu koshika और padap koshika mein anter बताइए। ये आपका पाँच नंबर का आएगा इस बार की बोर्ड परीक्षा में, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखना है। यदि पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। तो हमारा आज का टॉपिक्स होने वाला है jantu koshika kise kahte hai, padap koshika kise kahte hai, jantu koshika और padap koshika में क्या अंतर होता है। तो वीडियो को बस आपको लास्ट तक देखना है, इससे आपके पाँच नंबर कंप्लीट होने वाले हैं। तो आपका पहला टॉपिक्स पर चर्चा करते हैं, jantu koshika और padap koshika mein anter. तो एक साइड लिखेंगे jantu koshika, दूसरे साइड लिखेंगे padap koshika. jantu koshika क्या होती है, कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती है। तो jantu koshika में क्या होती है, कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती है, जबकि padap koshika में क्या होती है, सेल्यूलोज की बनी कोशिका भित्ति पाई जाती है। तो jantu koshika में कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती है, padap koshika में सेल्यूलोज की बनी कोशिका भित्ति पाई जाती है। jantu koshika में प्रायः लवक नहीं पाए जाते हैं और padap koshika में लवक पाए जाते हैं। रिक्तिकाएं नहीं होती हैं अथवा छोटी-छोटी होती हैं। तो क्या होती है jantu koshika में क्या होती है, रिक्तियां नहीं पाई जाती हैं अथवा छोटी-छोटी होती हैं। padap koshika में क्या होती है, बड़े आकार की रिक्तियां पाई जाती हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, तारक काय सेंट्रोसोम व्यापक रूप से पाया जाता है। तारक सोम केवल शैवाल एवं कवकों में पाया जाता है। नेक्स्ट है, कोशिका विभाजन के समय कोशिका एक सांच द्वारा दो भागों में बढ़ती है, जो बाहर से और अंदर की ओर बढ़ती है। कोशिका विभाजन के समय padap koshika के मध्य एक पट्टिका बनती है जो अंदर से बाहर की ओर बढ़ती है। नेक्स्ट है, भोज्य पदार्थ ग्लाइकोजन एवं वैल्यूटिन के कणों के रूप में संचित रहता है। कवक के अतिरिक्त padap koshika में भोजन मंड के रूप में संचित रहता है। jantu koshika में लाइसोसोम पाया जाता है, जबकि padap koshika में लाइसोसोम नहीं पाया जाता है। jantu koshika के आकार प्राय छोटी होती है, padap koshika jantu koshika से बड़ी होती है। लास्ट पॉइंट है, एक कोशिकीय प्रोटोजोन यूग्लीना के अतिरिक्त किसी भी jantu koshika में लवक नहीं होता है, जबकि लवक उपस्थित होते हैं। <clears throat> अब इसी से आपको पूछा जा सकता है jantu koshika कहते किसे हैं। अभी हमने jantu koshika और padap koshika में अंतर देखा। अब आपसे पूछा जा सकता है सिर्फ दो नंबर क्वेश्चन में jantu koshika कहते किसे। मूल रूप से मूल रूप से जो कोशिका जंतु में पाई जाती है उन्हें jantu koshika कहते हैं। तो मूल रूप से क्या होता है, जो कोशिका जंतु में पाई जाती हैं उन्हें jantu koshika कहते हैं। एक कोशिकीय प्रोटोजोअन युगलिना के अतिरिक्त किसी भी jantu koshika में लवक नहीं होते हैं। भोज्य पदार्थ ग्लाइकोजन एवं वाल्यूनेटिन के कणों के रूप में संचित रहता है। jantu koshika आकार में प्रायः छोटी होती है। कोशिका विभाजन के समय कोशिका एक सांच द्वारा दो भागों में बढ़ती है जो बाहर से अंदर की ओर बढ़ती है। तारकत्व सेंट्रोसोम व्यापक के रूप में रिक्तिका नहीं होती है अथवा छोटे प्राय लवक में पाई जाती, कोशिका भित्ति पाई जाती है। तो ये फिगर है आपका, देख लीजिएगा, फिगर सहित बनाना होता है। इसके बाद padap koshika किसे कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, padap koshika किसे कहते हैं। पेड़ पौधों में पाई जाने वाली कोशिका को padap koshika कहते हैं, जो jantu koshika से भिन्न होती है। अगर भिन्नता की बात करें तो jantu koshika के बाहरी आवरण भाग को प्लाज्मा झिल्ली कहा जाता है, जबकि padap koshika के बाहरी आवरण को कोशिका भित्ति कहा जाता है, जो सेलुलोज से बनी होती है। कोशिका <coughs> विभाजन के समय padap koshika के मध्य एक पट्टिका बनती है जो अंदर से बाहर की ओर बढ़ती है। कवक के अतिरिक्त padap koshika में भोजन मंड के रूप में संचरित रहता है। सेलुलोज की बनी कोशिका भित्ति पाई जाती है। padap koshika jantu koshika से बड़ी होती है। तारककाय केवल शैवाल और कवकों में पाया जाता है। तो इसका फिगर देख लीजिए। एक jantu koshika का वर्णन कीजिए। तो एक jantu koshika क्या होती है? जंतु कोशिकाओं का वर्णन जंतु निम्नलिखित होता है। कोशिका कला जिसे झिल्ली बोलते हैं, यह तीन परतों की बनी होती है। बीच की परत लिपिड की तथा शेष दो प्रोटीन की पारगम झिल्ली होती है। अंतःप्रद्रव्यी जालिका झिल्लियों से बनी नलिकाकार तंत्र जो बाहर कोशिका कला से तथा अंदर केंद्र कला से जुड़ा होता है। इस तंत्र की सतह राइबोसोम पाए जाते हैं। राइबोसोम प्रोटीन और राइबोन्यूक्लिक अम्ल से बनी कड़िकामय संरचना है। लाइसोसोम क्या होता है? एक झिल्ली से गोल संरचना जिसमें हाइड्रोजन एंजाइम प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। सेंट्रोसोम केंद्रक के निकट पाए जाने वाली संरचना जिसके खोखले भाग से तीन <coughs> सूक्ष्म नलिकाओं के नौ समूह होते हैं।
माइक्रोकांडिया दो झिल्लियों से घिरे गोल अथवा चपटी संरचना जिसकी बाहरी झिल्ली चिकनी तथा भीतरी झिल्ली माइटोकॉन्ड्रिया की गुहिका में धसी होती है, जिससे क्रिस्टली नमक अग्र लासर प्रवर्धन निकलते हैं। यह कोशिका का ऊर्जा घर होता है। गोल्जी बॉडी और केंद्रक। माइक्रोकांडिया के कार्य क्या होते हैं? तो देख लीजिए माइक्रोकांडिया के कार्य क्या होते हैं। ये भोजन पदार्थों का ऑक्सीकरण करके ऊर्जा मुक्त करते हैं तथा इसमें ऊर्जा को एटीपी के रूप में संचित करते हैं जो जैविक कार्यों में प्रयुक्त होती है। ये प्रोटीन का संश्लेषण भी करते हैं। ये अंडों का योग तथा शुक्राणुओं के मध्य का निर्माण करते हैं। लाइसोसोम के कार्य देख लीजिए। <coughs> ये कोशिका में पाए जाने वाले प्रकीर्णों का स्रावण एवं संग्रहण करते हैं। तो इसे पूरा पढ़ लीजिए, ये आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपकी परीक्षा में इस बार पूछा जाएगा। तारक काय सेंट्रोसोम के कार्य देख लीजिए, ये सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं। सूक्ष्म काओं के कार्य देख लीजिए, ये इस बार की बोर्ड परीक्षा में आएंगे तो आपको बस पूरा पढ़ना है। यदि कहीं पे कोई समस्या हो रही हो तो ज़रूर बताएं। रिक्तिकाओं के कार्य देख लीजिए। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को ऑन कर दीजिए। यदि आप किसी भी टॉपिक्स पर कुछ पूछना चाहते हो तो कमेंट करके जरूर बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।